कुछ कास्ट के बेसिस पे मैं मानता हूं कि तेजस्वी जी को वोट मिल जाएगा, लेकिन जो नीतीश जी हैं वो अपना क्रेडिबिलिटी खो चुके हैं। देखो ना, आप आठ बार पलटी मार चुके हैं, इतनी बार तो मुझे लग रहा है कोई सांप भी ऐसे ऐसे पलटी नहीं मारता है। आठ बार पलटी मार चुके हैं। जब देखते हैं कि मुझे भ्रष्टाचार करने का मौका नहीं मिल पा रहा है तो उधर चले जाते हैं। लेकिन अब वही चीज हो जाएगा जो आज से कुछ दस बारह साल पहले था। सड़कों में गड्ढे या गड्ढे में सड़क कोई आपको पता नहीं चलेगा। रात के आठ बजे के बाद आप घर से बाहर नहीं निकल सकते हैं।
Tejaswi Yadav कह रहे हैं कि Modi जी डर गए हैं, Modi जी डर गए हैं, ईडी भेज दिए बिहार के अंदर।
एक कहावत है, देखिए आप ध्यान से सुनिए, एक कहावत है हाँ। जो धुआं वहीं से उठता है जहां पे आग लगी आग लगी होती है, हाँ। ठीक है ना। ये लोग अगर इतने पाक साफ है ना तो डर क्यों रहे हैं? सामना करो, कोर्ट में जाओ, कोर्ट है ना, वहां पे तुम्हें क्लीन चिट मिल जाएगा, डरो मत। आज तक जो ये लोग करोड़ों करोड़ों रुपए जो दबा करके रखे हुए थे ना, नोटबंदी के बाद भी इन्होंने दबाया है, छोड़ा नहीं है देश को। वो जो दबा हुआ है ना, वो उसका हम निकालेंगे कैसे? वो निकालने का साधन तो ईडी और सीबीआई है, ठीक है ना। उनसे बच के भागो मत, सामना करो। और देश की जो संपत्ति इन लोगों ने दबा के रखा हुआ है, वो सारी बेनामी संपत्ति हो या जितने ये कलेक्शन कर रखे हैं दो नंबर के, वो सारे के सारे बाहर आएंगे। चाहे बिहार ले लो, दिल्ली ले लो या भारत का कोई भी स्टेट ले लो, वो हर जगह से पैसे बाहर आएंगे और वो जनता के भलाई के काम के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होने के लिए काम में आएगा। तो हम लोग बहुत खुश हैं, ठीक है ना। हम लोगों के पास पैसा नहीं है तो कहाँ ईडी आता है, कहाँ सीबीआई आता है? जिसके पास है, जिसके घर में आग लगी हुई है, धुआं वहीं से निकलेगा और निकलता है। ये चीज आप गांठ बांध लो। बात कर रहे हो आप चौबीस की, Modi जी को हराने की बात कर रहे हैं आप।
Nitish Kumar कह रहे हैं।
इन लोगों का दिमाग जो है ना वो फिर गया है। Modi जी से कहां आप तुलना कर रहे हो यार? अभी बिहार में हो, पहले तेजस्वी से तुलना कर लो। आपकी क्रेडिबिलिटी खत्म हो चुकी है, जनाधार नहीं है, आपको कोई जानता नहीं है, क्योंकि सारा काम जो वहां कर दिया है ना वो Modi जी ने कर दिया है। घर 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 में जाकर के देखो, सुकन्या योजना हो गया, सबका अकाउंट खोलना हो गया, घर में टॉयलेट बनाने का काम हो गया, गैस सिलेंडर पहुंचाने का काम हो गया, कोविड में सबको फ्री में राशन बांटने का काम हो गया, वो नीतीश बाबू ने नहीं किया है, Modi जी ने किया है। तो वह बच्चा से लेकर के बुजुर्ग तक सब अगर किसी को जानता है तो सिर्फ Modi जी को जानता है और उन्हीं के नाम पे वोट पड़ेगा। कुछ कास्ट के बेसिस पे मैं मानता हूं कि तेजस्वी जी को वोट मिल जाएगा, लेकिन जो नीतीश जी हैं वो अपना क्रेडिबिलिटी खो चुके हैं। देखो ना, आप आठ बार पलटी मार चुके हैं, इतनी बार तो मुझे लग रहा है कोई सांप भी ऐसे ऐसे पलटी नहीं मारता है। आठ बार पलटी मार चुके हैं। जब देखते हैं कि मुझे भ्रष्टाचार करने का मौका नहीं मिल पा रहा है तो उधर चले जाते हैं। जब देखते हैं अब सीबीआई वाला कूटेगा तो इधर आ जाते हैं। भाई एक जगह रहो ना, आपकी कोई मतलब एक बात समझो, आप क्रेडिबिलिटी है या नहीं है, तो सीधी बात यह है। और ये जितने भ्रष्टाचारी लोग आप कह रहे हो ना कि चौबीस में मिलेंगे, आप याद कर लो महाभारत में भगवान कृष्ण ने क्या कहा था, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारती अभ्युत्थान धर्मस्य परित्राणं साधुनम विनाशाय च दुष्कृतम। और वही रूप आज के टाइम पे योगी जी और Modi जी है, इन सबको कूटने के लिए आए हुए हैं। और जितने जनता है ना यहाँ पे, देश को बचाने के लिए आए हैं, देश को भलाई करने के लिए आए हैं, ठीक है ना। कई लोग का ऐसा भी स्टेटमेंट आता है कि जब Modi मठ में चले जाएंगे, योगी पहाड़ों में चले जाएंगे, वो तभी जाएंगे जब तुम सबको साइड लगा देंगे।
ये बात आप काट बांध लेना, वो तभी जाएंगे, तुम सब, सब, सबको साइड लगा देंगे, तभी वो पहाड़ में जाएंगे, उससे पहले नहीं जाएंगे, ठीक है ना। और एक बात और ध्यान रख लो आप, ये देश अमेरिका, रसिया, जितने डेवलप कंट्री आज के टाइम पे है, उन सबको पीछे छोड़ देगा। आप मेरी बात गांठ बांध के रख लो, थोड़ा टाइम और दे दो, थोड़ा टाइम और दे दो। क्या आज 130 करोड़ जनता जो है ना उनके साथ है। एक बार बोलते हैं ना थाली बजाना है तो हम सब थाली बजाते हैं, एक बार बोलते हैं ना तिरंगा फहराना है तो हम सब चारों तरफ। मैंने खुद पांच तिरंगा खरीदा, घर एक ही या पांच तिरंगा खरीदा, लोगों में बांटा। क्यों? क्योंकि राष्ट्रभक्ति की बात करता हूं। पाकिस्तान के अंदर सर्जिकल स्ट्राइक करके आते हैं, सीना चौड़ा होता है, लेकिन ये जो कुछ नेता है ना दोगलापन कर रहे हैं ना, जो हम तो भाई बिल्कुल एकदम कट्टर ईमानदार है, पहले ईमानदार वर्ड सुनते थे, अब कहते हैं कट्टर ईमानदार। अरे भाई तुम इतने ही कट्टर ईमानदार हो, तुम जो जिस दो बैसाखी पे चल के आए थे, एक बैसाखी का नाम था अन्ना हजारे और दूसरे बैसाखी का नाम था जन लोकपाल बिल, वो दोनों बैसाखी टूट गया। कहाँ है वो बैसाखी? और आज आप दिल्ली में नहीं हो, आज आप कहाँ घूम रहे हो? कभी गुजरात, कभी हिमाचल प्रदेश, कभी पंजाब।
पंजाब, हिमाचल,
और एडवर्टीजमेंट पे कितना खर्च करते हो? 500 करोड़ रुपए एक साल में। भाई साहब इसको आप यूट्यूब पे क्यों नहीं डाल देते? आप तो कहते हो जनता का पैसा बिल्कुल बर्बाद नहीं होना चाहिए, तो यूट्यूब पे डाल दो ना, सब फ्री में देख लेंगे। लेकिन भाई साहब आप 10 कदम चल के देखो, आपको 10 साइन बोर्ड मिल जाएंगे उनके।
बिल्कुल
क्या जरूरत है? आप पीएम का जो ख्वाब देख रहे हो ना, दिल्ली को आज न्यूयॉर्क और लंदन मत बनाओ, दिल्ली को दिल्ली ही रहने दो। मैं तो 100 गुना अच्छा मानता हूँ शीला दीक्षित जी को, जिन्होंने हमें फ्री में पढ़ाया है, हमें फ्री में इलाज दिया था उन्होंने भी। वो कांग्रेस के, हम बीजेपी कांग्रेस नहीं कर रहे हैं, लेकिन मैं 100 गुना अच्छा इसलिए मानूंगा, उन्होंने भी हमें फ्री में पढ़ा, लेकिन उन्होंने इस चीज़ का कभी भी प्रचार नहीं किया शिक्षा के नाम पे। आज दिल्ली का रैंक कौन सा है शिक्षा में? 10वां रैंक भी नहीं है, उठा के आप रैंक पढ़ लो, 15वां रैंक है।
पंद्रहवां रैंक।
तो आप शिक्षा मॉडल 1 की बात क्या करते हो? न्यूयॉर्क टाइम्स में जाते हो, पैसे देते हो, वहां पे एडवर्टीजमेंट छपवा लेते हो। यार अब पैसे देकर के एडवर्टीजमेंट अगर छिप-, छपवाना है तो ये तो जो आपका ग्लोबल टाइम्स है चाइना का, उसमें भी आपका छप जाएगा, पैसे दो आप,
ठीक है, मामला बिहार का चल रहा था। बिहार का एक मामला और चल रहा है कि जमीन, नौकरी के बदले जमीन ली है लालू प्रसाद यादव ने, उसके भी खुलासे किए जा रहे हैं।
सारे खुलासे होंगे। देखो ये लोग पहले भी 90 के आसपास में जब
लोगों के पास पैसा नहीं तो जमीन गिरवी रखवा लेते थे क्या ये?
बिहार का हाल आप मैं आपको बताऊं वही होने वाला है जो पहले था। देखो हम लोग बहुत सुकून फील करते थे जब भी गांव जाते थे, दरभंगा एयरपोर्ट बन गया, वहां पे अच्छी अच्छी सड़कें बन गई थी, घर के बाहर इतना बढ़िया सड़क, सड़क है जैसे आपके सीपी में सड़क है। लेकिन अब वही चीज हो जाएगा जो आज से कुछ 10-12 साल पहले था। सड़कों में गड-, गड्ढे या गड्ढे में सड़क कोई आपको पता नहीं चलेगा। रात के 8 बजे के बाद आप घर से बाहर नहीं निकल सकते हैं।
ये जमीन घोटाला क्या है? जमीन घोटाले के बारे में
जमीन घोटाले, देखिए घोटाले तो एक जमीन घोटाला थोड़ी ना है। जब आप पशु का, जब आप पशु का चारा खा सकते हो तो जमीन का चारा कैसे नहीं खा सकते हो, आप मुझे ये बताओ ना। तो घोटाले तो अब लाइन लगा के आएगा और उन्हीं लाइन लगा करके ईडी और सीबीआई को भी छोड़ रखा है कि जहां जहां जमीन, ये चारा, ये आईआरसीटीसी, जितने घोटाले आएंगे, सिर्फ दिल्ली नहीं बिहार हो और जो भी जि-, जितने स्टेट है उन सब में ये जाएंगे।
और भारत माता के ऐसे लाल को आज आपने गद्दी पे बैठा रखा है ना, जिसने कसम खाई है ये देश नहीं झुकने दूंगा, ये देश नहीं मिटने दूंगा। और उन्हीं बातों को लेकर हम लोग आज राष्ट्रभक्त लोग, लोग जो हैं वो देश की बात करते हैं। तो लोग कहते हैं कि Modi की बात करते हो, अरे देश की बात करना है, अगर Modi जी की बात करना है तो मैं सौ नहीं दो सौ बार करूंगा, तुम्हें जो करना है करो, क्योंकि मैं राष्ट्र की बात करता हूं।
हम्म,
जब वो सर्जिकल स्ट्राइक करके सेना आता है तो आप कहते हो सबूत दिखाओ भाई, सेना से ही सबूत मांगते हो, तो मैं तुम्हारी बात कैसे करूंगा, नहीं करूंगा ना।
बिल्कुल।
तो ये चीज है।
सर, आप क्या बता रहे थे जो जमीन का घोटाला है, नौकरी के बदले जो जमीन गिरवी रखी जाती थी, क्या उसका मामला?
देखिए, जब ये रेलवे में थे मंत्री तो नौकरी के बदले जिन लोगों के पास पैसा नहीं होता था या कुछ ऐसा, तो वो वहाँ पे उनसे ज़मीनें जो है रेलवे, कई बार कई नौकरी के बदले कि हाँ रेलवे का नाम रेलवे का चलता था और ज़मीन खुद हड़प कर, कर देते थे।
जी हम्म।
तो ये लालू प्रसाद यादव तो इसमें माहिर थे, जो घोटालेबाजी में माहिर थे और अभी भी वो उसकी सज़ा भुगत रहे हैं कहीं ना कहीं। आज उनको दोबारा देखिए, एक कानून हम, आ, मैं कभी-कभी अपने देश के कानून पे क्वेश्चन मार्क ये लगाता हूँ कि कितना कमज़ोर कानून है कि हज़ारों करोड़ों का करने के बाद आप दो तीन साल आप जेल में रहते हैं और आपका वो दो हज़ार चार हज़ार करोड़ जो जनता का है आप उसको रिकवर करिए ना, आप उनकी प्रॉपर्टी सीज करिए।
जी। बिल्कुल।
पाँच हज़ार करोड़ का अगर चारा कि, कितने सात आठ सौ करोड़ का चारा घोटाला था, उसके बाद इनका जो इन्होंने रेलवे में घोटाला किया था कहीं ऐसा, तो वो रिकवरी कहाँ से होगी?
सात सौ
यहाँ मॉल में आकर उनके यहाँ पे वो हो रहा है, गुरुग्राम में मॉल में, ते, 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 ठीक है, तो आज वो कह रहे हैं कि वो हमारा मॉल नहीं है, ठीक है।
गुरुग्राम मॉल में, क्यूब मॉल, क्यूब मॉल।
मैं कह रहा हूँ ऐसी प्रॉपर्टी, मैं कहता हूँ ईडी के छापे जो है ना, जो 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 राजनीति को एक बिजनेस की तरह मानसिकता के साथ सोचकर जो आज राजनीति कर रहे हैं ना, उनको मैं कहता हूं कि ईडी जो है स्पेशल नज़र रखे उनके ऊपर।
बिहार में अभी गठबंधन की नई सरकार बनी थी तो Tejaswi Yadav बोल रहे थे कि हम ना ईडी ना सीआईडी, हम किसी से नहीं डरते, हमारे पीछे लगा दे जो भी लगाना।
अलग है ना, तो अब सहयोग करें, ये फालतू का नाटक आरोप प्रत्यारोप आरोप ना करें और सहयोग करें उसमें। जैसे बाप गया था वैसे ये बेटे भी अंदर जाएंगे, क्योंकि खून तो एक ही है ना, खून तो एक ही है और ये कहीं ना कहीं आने वाले समय में आपको दिख जाएगा। देखिए, यहाँ बीजेपी कांग्रेस उसकी बात नहीं है, बात है जनता का पैसा। जनता का पैसा जो है कौन, अगर आप नहीं खा सकते, आप किसी जगह पे कब्जा नहीं कर सकते, तो ये मंत्री लोग कैसे कर सकते हैं? हमें उस पे, हमें अगर ईडी इस पे कार्रवाई कर रही है तो हमें साथ होकर, अगर ये आरोप लगा रहे हैं कहीं ना कहीं, तो हमें हर एक चैनल पर, हर एक कहीं किसी भी प्लेटफॉर्म पे अगर बोलने की बात आए तो हमें सरकार का समर्थन करना चाहिए। ऐसे, ऐसे जो रेट्स हैं ये होनी चाहिए, भ्रष्टाचारियों को अंदर होना चाहिए और पूरी की पूरी प्रॉपर्टी उनकी सीज होनी चाहिए।
तो Nitish Kumar से डर तो नहीं गए पीएम Modi कभी भाजपा ने वहां ईडी भेज दी?
अरे देखिए, डर की बात वहाँ होती है कि जब कोई लेवल की बात हो, जहाँ लेवल ही नहीं है वो तैंतालीस पे आ,
हम्म। अरे भैया आठवीं बार मुख्यमंत्री की शपथ ली है।
वो और आठ बारी पलटू पलटी भी मारी है ना, वो भी तो देखिए ना आप, आठवीं बारी अगर आप ए, ए पाँच साल के टेन्योर में दो बारी पल, पलटी मारते हैं तो वो आप आठवीं बारी आपका चार आ, आठ टेन्योर चालीस साल का नहीं हुआ है। ये कहीं ना कहीं एक साल में इन्होंने दो दो तीन तीन बारी पलटी भी मारी है। ये उसकी उसकी वो, वो टेन्योर आप गिना रहे हैं, ठीक है, अस्सी का एक बन रहा है कि एक छवि बन गई है। Nitish Kumar आज अपनी क्रेडिबिलिटी ख़त्म कर, कर गए हैं। मुझे मैं उनको एक बड़ा राजनीतिक, बड़ी दूरदर्शी एक राजनीतिक में समझता था, मगर उन्होंने अपना वजूद खुद अपने पाँव पे खुद कुल्हाड़ी मारने का काम किया। वो जब दोबारा इनके साथ जुड़े हैं, आज कहीं ना कहीं फ्रंट सीट में तो बेशक Nitish Kumar बैठे हैं, मगर ये दोनों लालू के सुपुत्र जो है ना, ये कहीं ना कहीं आने वाले समय में जेडीयू को बिहार से टोटली ख़त्म कर देंगे। वहाँ लड़ाई बच जाएगी आरजेडी वर्सेस बीजेपी, क्योंकि भाजपा को सिर्फ एक चेहरे की ज़रूरत है वहाँ पे। जिस दिन उनको वो चेहरे की तलाश पूरी हो गई, वहाँ जेडीयू कहीं रहेगा ही नहीं। आप पीएम की बात कर रहे हैं, वो एक सीट निकालना उनके लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा।
तो इसीलिए आरजेडी को अभी से टॉर्चर किया जा रहा है क्या?
नहीं तो यहाँ देखिए आप अगर एक मिनट, मैं नहीं, विपक्ष का वो तो आरोप लगाएंगे ही ना, उनको चुभन हो रही है।
नहीं, ऐसा विपक्ष का आरोप है।
आज कहीं ना कहीं उनके पिताजी वो भी तो यही क, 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 कोई ऐसा टाइम था कि हमें सीबीआई जांच करा रहे हैं, हमारे पीछे लगे हैं, फलाना ये हो गया, मगर निकला ना चोरा चारा घोटाला निकला ना। तो वही बात जो है अब आगे जो ये भर्ती घोटाला रहा है, इसमें भी अब परतें उतरेंगी, सामने आने दीजिए। देखिए ये एक हमें इस इस ट्रेंड को अगर ये ईडी अगर सीबीआई अगर अपना काम ईमानदारी से, पहले हम ही कर प्रश्न चिन्ह लगाते थे कि भाई साहब इतने घोटाले हुए, कोई जांच अच्छे से नहीं हुई, आज अगर हो रही है तो आम जनता तो खुश होनी चाहिए ना, हमें आपको खुश होना चाहिए ना कि कहीं ना कहीं पैसा जो है आज जनता का वापस सरकार तक पहुंच रहा है। मैं बिहार के जनता के लिए एक और बोल देता हूं कि आपने जंगल राज जो है आज Modi जी के नाम पर आपने वोट दिया था, आपके साथ Nitish Kumar ने जो बहुत बड़ा एक जिसको बोलता है विश्वासघात किया, ठीक है, आने वाले समय में ये जंगल राज और बढ़ने वाला है।
जी।
वो टाइम जो लालू का पीक टाइम था ना, जब गुंडा जंगल राज था एकदम से, रोज़ सात बजे के बाद बाहर नहीं निकल सकते थे, रोड नहीं बनाते थे क्योंकि रोड बन गया।
दुकानें बंद, बाजार बंद, पुलिस आ जाएगी। लालू जी ने ऐसा एक तर्क भी दिया था कि तुम्हारे गांव में पुलिस आ जाएगी।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, तो ये दोबारा आपने चुना है। आने वाले समय में सतर्कता से अपना नेता चुने, सरकार चुने, इन इन भ्रष्टाचारियों के झांसे में ना आए। ना आरजेडी आपकी है, ना जेडीयू आपकी है। अगर आपका कोई उद्धार करेगा वो बीजेपी करेगी, Modi जी करेंगे, नहीं तो और कोई आपका यहाँ पे उद्धार नहीं कर सकता। नहीं तो बिहार आज आज भी वहाँ होगा और दस साल के बाद भी वहीं होगा।
जो सीबीआई ने रेड करी है वो बहुत अच्छी है और वो हर जगह होनी भी चाहिए, चाहे कोई भी स्टेट हो, कोई भी स्टेट हो। जैसे अब आप यहाँ दिल्ली की लगा लीजिए, दिल्ली में रेड हो रही है तो क्या है, ऐसे ही तो Modi जी चाहते हैं जो हमारे देश से भ्रष्टाचार है वो ख़त्म होना चाहिए। और वो इसीलिए इसी पर क्या है, इसको बदले की भावना से कह रहे जी, कभी कहते हैं जी देखो जी वो उनके ऊपर नहीं हो रही है, हमारे ऊपर हो रही है। अरे भैया आप सबूत पेश करो ना। तो जो आप कहते हो कि बीजेपी के ऊपर ये आदमी गलत है तो उसके ऊपर भी होगी। भाई कोई किसी के ऊपर भी आरोप लगाए पर साबित भी तो होना चाहिए ना। तो कहने का मतलब ये है जो अगर तेजस्वी पे हो रही है वो वाकई में सच है और वाकई में होनी भी चाहिए। लालू प्रसाद ने क्या करा था? चारा घोटाला, ठीक है, चारा घोटाले में कितने करोड़ों रुपए कमा दिए उन्होंने, है ना। फिर आए रेलवे मंत्री बन गए, रेलवे मंत्री में उन्होंने दुनिया भर की जमीनें हड़प ली। तो ये इनकी जो नीतियां हैं ना वो जंगल राज वाली नीतियां हैं, लूटो और खसोटो और भ्रष्टाचार को फैलाओ।